क्या kangana ranaut को भी मिल रही है जान से मार देने की धमकी? क्या kangana ranaut को जान से मारने की की जा रही है बड़ी तैयारी? क्या kangana ranaut की जान को खतरा है? इमरजेंसी फिल्म में काम करने वाले कई बड़े कलाकारों को जान से मार देने की धमकी दी गई है और उनमें एक बड़ा नाम kangana ranaut का सामने आ रहा है। kangana ranaut ने इमरजेंसी फिल्म रिलीज होने से पहले जो बयान दिया था, उनके बयान की चारों तरफ आलोचना तो हो रही है और इसके साथ ही साथ इंदिरा गांधी को लेकर दिए गए बयान के बाद तो कंगना और घिर गई। kangana ranaut की फिल्म इमरजेंसी रिलीज से कुछ दिन दूर है। फिल्म को लेकर बवाल हो रहा है, फिल्म को बैन करने की मांग हो रही है। वहीं इस बीच kangana ranaut की फिल्म में संजय गांधी का किरदार निभा रहे एक्टर विशाख नायर को जान से मारने की धमकी दी गई। एक्टर ने खुद इस बात की जानकारी दी गई। एक्टर ने बताया कि उनके रोल को लेकर हो रहे कंफ्यूजन की वजह से उन्हें जान से मारने की धमकी मिल रही है। विनायक नायर ने अपने इंस्टाग्राम पोस्ट के द्वारा ये जानकारी साझा की। उन्होंने पोस्ट के जरिए जानकारी दी, पिछले कुछ दिनों से मुझे जान से मारने की धमकी दी जा रही है। हालांकि खबर सामने आई है कि फिल्म में काम करने वाले कई और कलाकारों को भी जान से मारने की धमकी दी जा रही है। और kangana ranaut ने जिस तरीके से फिल्म को लेकर बया-, फिल्म को लेकर बात कही है और इंदिरा गांधी को लेकर जो बात कही, उसके बाद तो इंदिरा गांधी के बयान वाले पर kangana ranaut पूरी तरीके से घिर चुकी हैं। और अपने दर्शकों को बता दें, फिल्म रिलीज से पहले बड़ा बवाल देश भर में हो रहा है और ये कहा गया है कि kangana ranaut को माफ़ी मांगनी चाहिए। तो वहीं दूसरी तरफ देखा गया कि kangana ranaut ने मामले को बढ़ता देख सॉफ्ट एंगल भी अपनाया और उन्होंने कहा कि इंदिरा गांधी केवल Rahul Gandhi की दादी नहीं बल्कि उनकी भी दादी है। यानी कि kangana ranaut इस बात को समझ गई कि इंदिरा गांधी पर बयान देना और इमरजेंसी को लेकर जो बात उन्होंने कही उस पर वो बुरी तरीके से घेर चुकी हैं। अगर कंगना क्या वाकई एक पोस्ट के जरिए माफ़ी नहीं मांगती हैं या कांग्रेस पार्टी से माफ़ी नहीं मांगती हैं, गांधी परिवार से माफ़ी नहीं मांगती हैं, तो क्या कंगना की मुश्किलें बढ़ सकती हैं? और क्या कंगना का माफ़ी मांगना ही उनकी परेशानियों को बचा सकता है, या फिर फिल्म रिलीज़ से पहले जिस तरीके का बवाल हो रहा है उसके बाद कंगना और तमाम एक्टरों की जान खतरे में है।